फाइनली रियल्मी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन रियल्मी 12x5G को लॉंच कर दिया वही दूसरी तरफ रेड्मी का पॉपलर स्मार्टफोन रेड्मी 12x5G वैसे तो इन दोने स्मार्टफोन की प्रैस में सिर्फ 500 रूपीज का डिफरेंस देखने की पिल जाता है दोने स्मार्टफोन का अगर परफॉमस की बात करी जाए जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एक तरफ रेड्मी 12 5G में कॉलकॉम स्नैप डेगन 4 Gen 2 का प्रोसर देखनों को मिल जाता है वही दूसी तरफ रियल्मी के 12 X 5G में मीडिया टक का डेमेंसिटी 6100 प्लस का प्रोसर देखनों को मिल जाता है अगर परफॉमस वाइज बात करी जा तो इन दोने स्मार्टफोन में इतना जादा डिफरेंट देखनों को नहीं मिलेगा वही एक तरफ रियल्मी के 12 X 5G का जो अंतर तू स्कोर निकल के आता है वही दूसी तरफ रेड्मी 12 5G का जो अंतर तू स्कोर निकल के आता है फोर लेक्स फोर्टी सेवन थाउजन निकल के आता है अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खास कर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे तो इन दोने स्मार्टफोन के जी एफ़क स्कोर यानि गेमिंग स्कोर को जाना बहुत ज़रा जरूरी है जब इन दोने स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरब रेडबी तोल 5G का जो गेमिंग स्कोर के निकल के आता है वो थ्री तौजन निकल के आता है बात तो इक तरब रेडबी तोल 5G में 6.79 इंच की बिक साइज की फूल tract पांच ओल वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाता है वहीं दूसरी तरफ रियल्मी के 12x फैब्ज में 6.72 इंच की बिक साइज की फुल एच्टी प्लेस पांच ओल वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाता है दोने स्मार्टफून का ऐसे इंच की बात करी जाए जिस स्मार्टफून के प्रेस में इतना डिफर्ट देखने को नहीं मिलता उससी तरह इं दोने वे पॉन प्विक लेन एचर डियिक देखने को मिल जाते है वहीं दूसरी तरफ Redmi 12 5G के भी बैक में dual rear camera setup देखनों को मिल जाते हैं 50MP का main primary camera मिलता है जिसका aperture f1.8 aperture देखनों को मिल जाता है बाकी का दूसरा camera 2MP का मिल जाता है with LED flashlight के साथ वहीं एक तरफ RealMaker 12x 5G में आप लोगों को dual video record करने का option देखने को मिल जाता है जब कि Redmi 12 5G में आप लोगों को dual video record करने का option देखनों को नहीं मिलता है selfie camera के बात करी जाता तो एक तरफ RealMaker 12x 5G में 8MP का selfie camera देखने को मिल जाता है जिसका aperture f2.0 aperture देखने को मिल जाता है वहीं दूसरी तरफ Redmi 12 5G में भी 8MP का selfie camera देखने को मिल जाता दोने smartphone का अगर betty सेग बिंग की बात करी जाता है तो betty तो दोने smartphone में एक जैसी देखने को मिल जाती पर charging speed में काफी जादा डिफरन देखने को मिल जाता है क्योंकि एक तरफ RealMaker 12x 5G में 5000 mAh की betty देखने को मिल जाती 45W के super walk charging के साथ USB tap support का support देखने को मिल जाता है दूसरी तरफ Redmi 12 5G में भी 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है सिर्फ 18W के fast charging के साथ USB tap support का support देखने को मिल जाता है security feature के लिए दोने smartphone में side mounted fingerprint sensor देखने को मिल जाते है तो अब बात करी जा कि दोनों में से कौनसा smartphone आप लोगों के लिए बेश्ट है रियल मी के 12 एक्सवाब जी को ही बाई करें